हिंदु धर्म में गाय का भौती अधिक मेत्व है आम तोर पर गाय को माता कहा जाता है और जातर जगों पर गाय की पूया भी की जाती है धार्मिक मानताओं के अनुसार गाय ही एक ऐसा पसू है जिसमें 33 करोड देवी देवताओं का वास होता है गाय को रोटी खिलाने का या उसकी सेवा करने का अर्थ यह होता है कि आप 33 करोड देवी देवताओं की सेवा कर रहे हैं कहा जाता है कि एक पृतापी राया ने गाय की सेवा की थी और इसके कारण उसे संतान की प्राक्ति हुई थी गाय की सेवा करना तो कई मायनों में लापकारी होता ही है लेकिन गाय के दान को भी महादान माना जाता है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि गाय को भूल कर भी ऐसी कौन सी तीन चीज़ें जो हमें नहीं खिलानी चाहिए आगे भणने से पहले दोस्तो अगर आप नवी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब निकिया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर लें अगर आप हमारी चैनल के मात्गम से हर रोज कुछ नई जानकारियां जानना चाते हैं तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें साथी बेल आइकन को भी जरूर दबाएं जिससे कि नए नी जानकारियां नए नी वीडियो आप तक पहुंचती रहें सबसे पहले हम बात करते हैं कि गाय की सेवा कैसे करनी चाहिए और गाय को क्या खिलाना चाहिए जिससे कि मा लच्मी आप तूब अपनी किरपा बर्चाएं और आपके घर में हमेशा तरक्की और धन दौलत बनी रहें दोस्तों जो लोग गाय को नेमित रूप से रोटी खिलाते हैं या गाय की सेवा करते हैं उनकी कई पीडियों पर इसका सकारात्मक प्रवाव भड़ता है और पीडि दर्पीडि लोग उन्नती और खूब तरक्की करते हैं अगर आप गाय को रोटी खिलाते हैं तो आपके घर के बच्चे या आपकी आने वाली पीडियों को संसार के सभी सुक प्राप्त होते हैं और उन्हें सभी तरह के लाव एवं पुन्य प्राप्ती होती है गाय को रोटी के साथ जब भी आप सोबह सबसे पहली रोटी गाय क करने से आपके सभी बेगड़े काम बन जाते हैं और आप अपने जीवन के हर छेत्र में सफलता राप्त करते हैं हालांकि यह ध्यान रखें कि जब गाय बैठी हो तब उसे रोटी खिलाना ज्यादा फल्दाई होता है गाय को रोटी में गुड मिलाकर खिलाने से द्रस एवं अद्रस सक्तियां आपकी शाहिता करती हैं और आपकी लोकिक एवं आलोकिक दोनों फलों की राप्ती होती है ऐसा करने से माललचमी भी पिरसन होती है और आपके घर में हमेशा धन की बरसा होती रहती है दोस्तों मंगलवार के दिन किसी अंजान रास्ते में गाय को रोटी खिलाने से आपके घर में सुक समरदी आती है अगर आप उपवाज रखकर गाय को रोटी खिलाते हैं तो आपका ब्रत रखना सार्थक एवन फल दाई हो सकता है ऐसा माना जाता है कि बुद्दवार के दिन गाय को गुड़ खिलाने से मा लच्मी काफी प्रसन होती हैं साथी भवाण विश्णों की भी आपके उपर काफी किरपा होती है ऐसा करने से आप जो काफी तरक्की करते हैं और आपका प्रमोशन भी पक्का होता है अगर आप किसी भी काम को संपूर करना चाहते हैं तो आप जो अब बुद्वार के दिन किसी गाय को जिसका बचड़ा हो उसे सवा किलो पालक खिलाएं पालक खिलाने से आप जो भी काम करना चाहते हैं वो काम आपका चल्दी पूरा होगा अब बात करते हैं दोस्तों गाय को ऐसी कौन सी तीन चीएं जो भूल कर भी हमें नहीं खिलानी चाहिए दोस्तों सबसे पहले तो ध्यान रखना चाहिए कि गाय को कभी भी बासी रोटियां नहीं खिलानी चाहिए काफी सारे लोग क्या करते हैं रोयाना सोबय की एक रोटी जो गाय के हिस्से की होती है उसे रख लेते हैं और गाय को खिलाते नहीं हैं दो तिन दिन बाद एकटा करके उन्हें खिलाते हैं तो ऐसा करने से असुब माना याता है ऐसा करने से भगवान आपके देवी देवताएं वो आपसे नाराज हो जाते हैं और ऐसा होने से आपके घर में माललचमी नहीं आते हैं या आपके काम बिगणने लगते हैं गाय को बासी रोटी खिलाकर आपको कई प्रकार की समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है और आप अनावस्यक मिरत्यू का सिकार हो सकते हैं जिस प्रकार से गाय को रोटी खिलाना पुन्निफल प्राक्ति के लिए उप्योग होता है तो वहीं गाय को बासी रोटी खिलान कर भी गाय को खिला सकते हैं ऐसा करना सुम माना याता है नम्मर तीन ध्यान रखें कि कभी भी आप रोटी बनाएं तो सबसे पहली रोटी ही गाय को खिलानी चाहिए इससे आपको हर काम में सफलता मिलती है और आपके 33 करोड देवी देपताप से पिरसन होते हैं साथी आपको गाय को कभी भी जूटी या बचोई रोटी नहीं खिलानी चाहिए और हमें गाय को भूल कर भी कभी नमक नहीं खिलाना चाहिए कहल आता है आपने कावत तो सुनी होगी कि कहल आता है किसी को नमक खिलाने से वो हमारा कर्जदार बनता है तो भूल कर भी गया को नमक इसलिए नहीं खिलाना चाहिए क्योंकि घया को मातलच्मी का रूप माना याता है साथी गया के अंदर 33 करोट pior देवी देवदा का बास होता है तो हम उनके कर्ज के भागी हैं बलकि वो हमारे कर्ज के भागी नहीं है तो इसलिए भूल कर भी ऐसी गल्ती ना करें तो दोस्तो यह था मेरा आज का वीडियो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफी पसंद आया हुआ तो आप इसे ज़्यादा ज़्यादा आपने दोस्तों से शेयर करें वीडियो को लैक करें और अगर आप हमारे चैनल के माद्दें से हर रोज कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को आज ही सबस्क्राइब कर लें मिलते हैं अगले नई वीडियो में तब तक लोग सो बाए